Namskar, Swagat hai designer K.P. Sharma channel पर। मैं हूं kanta prasad Sharma. मैं पिछले 40 साल से इस fashion industry में हूं, जहां मैंने बड़े डिज़ाइनर्स और सेलिब्रिटीज़ के लिए काम किया है। इस चैनल पर मैं आपको वो सभी टेक्निक सिखाऊंगा जो आपको एक अच्छा टेलर ही नहीं, अच्छा डिज़ाइनर भी बनाएगी। आज मैं आपको shirt कैसे जोड़ा जाता है, उसके शोल्डर, उसकी साइड, उसकी sleeves कैसे चढ़ाई जाती है, वो मैं आपको सिखाऊंगा। तो आइए शुरू करते हैं। कल हमने चाक पट्टी, पॉकेट और सामने की पट्टी बनाना सीखा था। आज हम शोल्डर जोड़ेंगे, इसकी बॉडी पूरी तैयार करेंगे। ये हमने इसका एक शोल्डर और काट लिया था। शोल्डर दो काटे जाते हैं और इसके बीच में यह एक कट लगा लिया जाता है, एक यहाँ लगा लिया जाता है, इस तरीके से। ये हमारे पीछे बैक डट का निशान था, जिसको हम इस साइड में भी उठा लेते हैं इस तरीके से निशान लगा के। ये सेंटर का निशान है। सबसे पहले हमें शोल्डर जोड़ना है। ये जो कट है और इसके कट है, इसको बीच में रखेंगे बिल्कुल, और एक पैर की सिलाई हम इस पे लगाएंगे। सिलाई करने के बाद इसकी उल्टी साइड में जहाँ पर ये प्लेट्स वगैरह के निशान है, ये उल्टी साइड होती है। एक तीरा तो हम नीचे ही रहने देंगे और इस तीरे को ऊपर करेंगे और इस तरीके से इस पे निशान लगाएंगे। इसको नाखून लगा के और इस पर किनारे का सिलाई मार देंगे।
अब इस तीरे को भी हम सीधा कर देंगे। ये ऊपर की साइड में बिल्कुल प्लेन रहता है। अब हम इसे उल्टी साइड में जहाँ हमने सिलाई मारी है, ये सामना जिधर हमने पट्टी बनाई थी, ये दूसरा सामना, इसको यहाँ और यहाँ जोड़ना है। सिर्फ एक सिंगल शोल्डर में जोड़ना है। ये हमने दोनों शोल्डर जो इसके, इसको एक को पीछे कर देना है और एक सिंगल शोल्डर में उल्टी साइड का जो सिंगल शोल्डर है उसी पे जोड़ना है। इसको धागा पक्का करके जोड़ना है दोनों तरफ से। इसके बाद ये जो शोल्डर है इसको हम इस तरीके से ले लेंगे। इस पूरे सामने को हम इसमें फंसा लेंगे बीच में और यहाँ से लेकर के इस तरीके से ले लेंगे। समझ गए? ये तरीका है इसका। और ये जो सिलाई हमने पहले की है, ये जो सिलाई की है, इसके बाहर बिल्कुल एक तार बाहर सिलाई मारेंगे, नई सिलाई बाहर नज़र आएगी। उसके बाद इसको खींच देंगे। ये फिट हो गया दोनों तरफ से, इधर से भी और इधर से भी। इसी तरीके से हमें इसको करना है।
सिलाइयाँ बिल्कुल सीधी सीधी निकालें। shirt बनाने से पहले आपको मशीन की प्रैक्टिस पहले कर लेनी है। ये सिलाई मारने के बाद इसको भी आप ऐसे खींच लेंगे। ये हमारा शोल्डर फिट हो गया है इसमें। अब हमें आस्तीन चढ़ानी है इसकी। सामने की साइड है ये, बैक बड़ी कटती है और सामना इस तरीके से खड्डा देकर जो कटता है। इसी तरीके से सीरीज में हमने खड्डा दिया था। इसकी जो चाक पट्टी है हम इस तरीके से रखेंगे, स्लीव्स को उल्टा कर सीधा, बिल्कुल इस तरीके से सीधा ही रखेंगे और सीधा करके जिस तरफ ये खड्डा है और ये खड्डा है, ये इनको मिलाना है। इस तरीके से इसको चेक कर लेते हैं कि ये बराबर आ रहा है या नहीं। सिलाई इसको ऊपर रख के की जाती है, आस्तीन नीचे रहती है और खींच कर सिलाई की जाती है, इसको नीचे के पल्ले को कभी नहीं खींचा जाता। तो हम शुरू करते हैं। ये सामने का हिस्सा हमने ऊपर ले लिया है।
आस्तीन को थोड़ा खींच के रखेंगे, एकदम इसको कभी नहीं खींचेंगे। नीचे का जो हिस्सा है इसको कभी मत खींचना, इसको फ्री छोड़ देना है इस तरीके से, और ऊपर का हिस्सा हल्का सा खींच के रखेंगे। ये मैं आपको shirt बनाने का सिंपल तरीका बता रहा हूँ। इसमें जो डबल सिलाई वगैरह होती हैं, 3 सिलाइयाँ जो होती हैं, वो बाद में अभी बताऊंगा, क्योंकि वो डिटेलिंग का काम है थोड़ा सा। ऐसे आप सिलाई कर लेंगे और फिर इस तरफ करके एक सिलाई और मार देंगे इस पर मजबूती के लिए। ये एक साइड की आस्तीन हमारी चढ़ गई है, दूसरी साइड की चढ़ाते हैं अभी। दूसरी साइड की आस्तीन भी इसी तरह से चढ़ेगी। ये पीछे का हिस्सा है, ये पीछे का हिस्सा है। आस्तीन चढ़ाने से पहले इस बात को बहुत अच्छी तरह देख लें, आस्तीन को ना खींचें बिल्कुल भी, नीचे रहती है वो, उसमें थोड़ा नम आना ज़रूरी है।
इसमें भी हम डबल सिलाई कर देते हैं। इसके बाद में हमें इसको साइड इसकी जोड़नी है। ये जो हमने आस्तीन जोड़ी है इसको मिला लें और यहाँ से सिलाई शुरू कर दें। एक पैर की सिलाई ले लीजिए, एक पैर से थोड़ी ज़्यादा होती है। और इस जगह आपको पक्का करना है धागा, सिलाई को सीधा नहीं निकालना है। सीधा आप जब निकाल सकते हैं जब आप इसको पहले इंटरलॉक पहले ये हो जाएगी, उसके बाद आप निकाल सकते हैं, वरना इंटरलॉक आपकी यहीं अटक जाएगी, ये हिस्सा पूरा कच्चा रह जाएगा। इसलिए हम इसको अगर पूरी shirt पे एक साथ ही इंटरलॉक करानी है तो आपको इसको यहीं फ्री छोड़ना होगा। ये दोनों तरफ से फ्री है और हो जाएगा। अब ये इंटरलॉक करने के लिए बिल्कुल फ्री है, इसमें आराम से इंटरलॉक हो जाएगा। दूसरी तरफ भी हम ऐसी सिलाई मारेंगे।
जो महिलाएं घर पे काम करती हैं, जिनको जो shirt बनाना सीख रही हैं, उनके पास इंटरलॉक की मशीन शायद ना हो, तो वो किसी भी बाहर किसी भी टेलर के पास जाके इसका इंटरलॉक करवा सकते हैं। जैसे हम पीको करवाते हैं साड़ी पर, इसी तरह से इंटरलॉक हो जाएगी। दोनों मशीनें अलग अलग होती हैं। दूसरी shirt जब मैं बनाऊंगा उसमें मैं बताऊंगा आपको कि इनको पक्का कैसे किया जाता है, उसमें इंटरलॉक की ज़रूरत नहीं होगी। दोनों तरीके सीखना ज़रूरी है। कुछ शर्टें ऐसी होती हैं जिनको प्लेन बनाया जाता है, कुछ शर्टें ऐसी होती हैं जिनमें 3 सिलाई की बनाई जाती हैं। ये आपकी बॉडी तैयार है। इस पर पहले इंटरलॉक होगी, उसके बाद ही हम इसकी घेर की सिलाई मारेंगे और कफ कॉलर चढ़ाएंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। कल फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। कल ये shirt कंप्लीट हो जाएगी।